नमस्ते भाई बेहनों आप सबको मेरा कोटी कोटी परणाम आज मैं आपको सुनार्यों शिरीमत भागवत गीता ग्यारों अध्याई जरूर सुनें लाइक करें सस्क्राइब करें बोलो लक्षिम नारेन भगवान की जैहो बोलो बांके विहारी की जैहो बोलो कृष्ण कनहिय जैहो दोहा है एका दस अध्याई में विश्वा रूप दरसाई अर्जुन के संधे शब दूर किये यदुराई अर्जुन ने भगवान स्रीक्रिष्न से प्राथना करते हुए कहा है परभुजी आपने मुझे अपना गुरुड तम रह से सुनाया है जिसे सुनने से आपक किर्पा से मेरा मोह दूर हो गया है संगसार उप जाना और परले होना यह सब मैंने विश्थार पूरुख सुना है कमल लोचन कमल लोचन आपकी अविनाशी आत्मा की महिमा मैंने सर्वन की है हे पुर्षोतम जी आपके अविनाशी आत्मा के साथ मेरी बड़ी प्रीती है अथ हे परभुजी अप मेरी विन्ती श्विकार करके मुझे अपने अविनाशी आत्मा के दर्शन कराईए बोलो क्रिष्ण भगवान की जै हो अर्जुन की विनाशुन का स्री क्रिष्ण भगवान जी बोले हे अर्जुन तु मेरा रूप भी देख और दूसरे वल्णों क रूप भी देख नाना परकार की प्रेकरतियां देख कई शूर्य देख कई वसु कई अविनाशी कवि अशिवनी कुमार कई पवन देव जो तुने अब तक नहीं देखे वह देख ये गुड़ा केश अर्जुन सारा संसार इकठा देख क्रिष्ण भगवान जी कहते हैं कि अर्जुन सारा संसार तु एकठा देख मेरी देह में अस्तावर जंगम और जो भी तेरी इच्छा हो वे सब देख पर हे अर्जुन ये सब तु इन नेतरों से नहीं देख पाएगा इन नेतरों से नहीं देख सकेगा अधै मैं तुझे दिब्य नेतर देता हूं क्रिष्ण भगवान ये जय हो यहां तक का हाल सुना कर संजय ने ध्रिशन राष्ट से कहा हे राजन महायोगी शुरों के इश्वर स्री कृष्ण भगवान जी के भगवान जी ने यह वचन कहकर तत्काली अर्जुन को परम इश्वर रूप दिखाया जिस शुरूप में अनेक मुख हैं और अनेक ही दिब्य नेतर हैं और अनेक ही दिब्य अधबुत दर्शन हैं अनेक आवुशन पहने हैं अनेक परकार के वस्तर और गले में माला है और दिब्य सुगंधियों के शाथ लेपन किये हुए हैं सभी आश्रे और अनंत सभी दिशाओं में मुख जो आकास में एक ही बार में 12 स्थ्र सूर्यों को विखे रहे हैं उनके प्रकास से भी अधिक भगवान के विश्व रूप का प्रकास है वहां शारा जगत स्री विश्व भगवान जी की देया में है बोलो स्री कृष्ण भगवान की जैहो पांडव अर्जुन के यह सब देखकर रोंगटे हो गए और उन से आश्रे से उने नमस्कार किया दोनों हाथ जोड़कर वह कह रहा है यह देवों के दिव श्री कृष्ण भगवान जी मैं आपकी दिया में अनंत ही रूप देख रहा हूं जिसका कहीं जिसका कहीं भी अन्त नहीं दिखाई दे रहा है यह विश्व श्व र रूप है आपके सिर अनंत हैं जिन पर सुन्दर मुकुट हैं आप हातों में शंक चकर और गदा दिख रहे हैं और चारों और आपके तेज का परकास फेला हुआ है मैं आपके इस विश्व रूप को नहीं देख सकता आपका रूप ऐसा है मानो परलब अगनी जल रही हो ज ईसा अनंत आपका तेज है आप अजर अविनासी हैं सबसे परे हैं जानने के योग्ये हैं अनेक निक परकार की रचना से पूर्ण है पहले से भी पहले हैं, धर्म की रक्षा करने वाले सनातन पुरुस हैं, आप उनादी हैं, आपके बलका कोई अंत नहीं है, इसी कारण आपका नाम प्राकर्म है, बोलो कृष्ण भगवान की जैवो, बोलो बांके विहारी की जैवो, अनंती आपकी भुजाये हैं, अनंती नेतरे और अंती आपके मुख हैं, जिसमें अगनी जलती दिखाई दे रही है, आप अपने तेज के प्रकास से हिशारी विश्वक प्रकासित कर रहे हैं, आपके इस अदभुत और भैंकर रूप को देख कर तीनों लोक भैभीत हैं, और कई करोड देवताओं को मैं आप मे परवेश करते हुए देख रहा हूँ, कई करोड देवताओं कापते हुए आपके सामने हाथ जोड़े खड़े आपकी इस्तुती कर रहे हैं, कई करोड वसिद्ध पुरुष आपसे भैवित होकर आशिरवाद में दे रहे हैं, कि है इस रूप को देकर भौव से लोग ड़ दरेव हुए हैं, उन्हें समझाते हुए मुनिश्वर कह रहे हैं, हे लोगों तुम दरो मत इश्वर परम दयालु हैं, कई रुद्रों और कई शादों भी दिख रहे हैं, कई ब्रामन, कई परजापती, कई पवन, कई कोटी, देते कई परकार का विश्वर देखता हूँ, और कई कईयों को तुम्हारे इस विशरूप को देखर विशमैक में दूबे हुए देख रहा हूँ, बोलो कृष्ण भगवान की जय हो, कई नेतर बड़ी भुजाएं देख रहा हूँ, बहुत से आपके उरु अस्कल देख रहा हूँ, आपके बहुत से चरण हैं, बहुत डर रहे हैं, मैं भी डर रहा हूँ, आप आकास को छो रहे हैं, जगे जगे कई सूरे परकास कर रहे हैं, आपके अनेक रंग हैं, अनेकी नेतर हैं, जिन में महापडले की अगनी के परवत जलते दिख रहे हैं, ये परभुजी ये बयानक रूप देखकर मेरी आत्मा बहु बस करो, अब प्रशन हो जाओ, परभुजी महापल्ले की अगनी समान आपे मुख में दाड़े देखता हूँ, अब तो मुझे दिसाओं, काभी ज्यान नहीं रहा, परभुजी मुझे नहीं पता कि पूरुप कहां है, और पहसिम कहां है, सांती भी नहीं पाता हूँ, ये जग निवासे जगत के आश्रे अब छमा करो, मैं आपका विश्वरू देख लिया है, अब प्रशन हो ये, यह ध्रिश्राष्ट के पुत्रों की सीना, कि जो योदा हैं, राजा महाराजी हैं, इन में मुख्य हैं, भीश्वां दोणा चारें, वक्करन, इन सभी को अगनी म परजलित, जैसे आपके मुख्य में पड़े देखता हूं, महा भ्यानक जो आपके मुख्य में दाड़े हैं, सो कितने ही योदाओं के सिर उन दाड़ों से लटकते देखता हूं, जैसे बड़े वेग से नदिया समुद्र के उड़ बढ़ती हैं, और उनमें जागलीन हो ज पतंगे उतावले होकर आप बढ़ते हैं, वेसे ही बड़े वेक के साथ योधा गिर रहे हैं, जिसे आप सांसों में निकलते जा रहे हैं, महागनी से भरे आपके जो मुख हैं, उनमें ही शंक्सार को उपस्ते उपजाते हैं, आप ही एक भयानक विश्वरूप धार कर सारे विश्व को भर रहे हैं, हे देवों के दिव, आपको नमस्कार है, बस अप्रशन हो ये, मैं आपका जो आदि अंत देखना चाहता था, वे नहीं देख सका, आपका कोई आदि अंत हो, तो दिखाई दे, आप अनंत हैं, बोलो स्री कृष्ण भगवान की जैहो, बोलो लक्षिम नारे भगवान की जैहो, अर्जुन के वचन सुनका स्री भगवान जी बोले ही, अर्जुन इस समय इन लोगों का काल रूप मैं ही मैंने यह बड़ा रूप इन लोगों को काल निमित की धारा है, जो दुर्योधन की सीनास की योदा हैं, जो तुमारे सम्मुक हैं, तुम एक के बिना यह नहीं होंगे, तुम एक के बिना यह नहीं होंगे, मैं इने ग्रस लोगा, इस कारां यह अर्जुन उठ खड़ा हो, यस ले, इन सब सत्रूं को जीत कर बड़े धर्म के शारट पर थवी पर राज कर, दाएं बाएं हाथ में एक जैसा सत्रूं को मार, यह सबी योदा मैंने पहले मार रखे हैं, तुम तो निमित मातरे की लोक कहें, कि यह सबी योदा अर्जुन ने मारे हैं, यह योदा कैसे ह जो बान की चोड को चूकते नहीं देखो बानों से मारते हैं और साप देकर भी मारते हैं ऐसे हैं दुरोन और भिश्म कैसा है जिसको इसके पिता सांतनू का वर है कि पुत्र जब तेरी इच्छा होगी तभी तु मरेगा जैदर्थ कैसा है जिसका पिता तप करता है और गुरू छेत्र के मंडब में जहां परशुराम के कुंड है सो कैसे कुंड है जब 21 बार परशुराम ने पिर्थवी निच्छा त्रायन करी उन छत्रियों के रुधिर से कुंड भरे है उन कुंड़ों पर जैदर्थ का पिता तप करता है और उनकी इच्छा है कि जो कोई भी मेरे पुत्र का सिर काटे उसका सिर पिर्थवी पर गिर पड़े और करण सूर्य का आवतार है इनके अंतरिक भी कोई योदा नहीं है इनके अंतरिक और भी योदा है यह तेरे से नहीं मर सकते, इसलिए यह मैने पहले ही मार तक हैं, मेरे मारे हो को तू मार और डर मत, बोलो स्रीकिष्ण भगवान की चेह हो, यह राजा जी संजय निधिस राज को बताया, क्रीटी जो अर्जुन के मुकुट के साथ जन्मा, उसका नाम है, वह क्रीटी अथात, अर्जुन भगवान के वजन सुनता, दोनों हार जोकर भैवित होकर, स्रीकिष्ण भगवान के चर्वों में गिर पड़ा और प्रश्ण हो कर बोला, हे भगवान जी जो कुछ तुमारी देह में चर्व देखा, सो कहता हूं, तुम्हारे सरीर में जो अंग हैं, उनमें बहुत जगों पर साथु संतों और महंतों की मंडलियों देखी हैं, जो परस पर तुमारी महिमा कहते सुनते हैं, तुमारे पर साथ से, तुमार परताप से तुम्हारे पर पद मुक्ति पद को सादू संत महांत प्राप्त होता देखता हूँ, तुम्हारी महिमां गाने वालों को देखता हूँ, कई राक्षसों की सेनाओं को देख रहा हूँ, जो तुम्हारे इस रूप को देखकर भैबीत हैं और डर कर दोसों दिशाओ तुम्हें नमस्कार करें तुम्हें तुम्हें अवसे ही नमस्कार करना चाहिए तुम्हें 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 तुम्ह प्रकार के संगसार के करता हो है परभुजी विभूती रूप भी तुमी हो चंद्रमा भी तुमी हो परजा के पती पिता माता पिता दादा और परदादा भी तुमी हो परभुजी तुम्हारे एक एक रूप को मेरा सो सो बार नमस्कार बार बार नमस्कार है महा परभुजी तुम्हें नमस्कार, तुम्हारे मुख को नमस्कार, तुम्हारे पीट को नमस्कार, तुम्हारे तले उपर को नमस्कार, तुम्हें सब और से नमस्कार, तुम्हारे बल, वीरे और प्राकर्म का भी अंत नहीं, तुम सब के भीतर हो है, पर वुजी मैंने अपना सका जानकर क कहने और न कहने योग्या बचन कही हैं कैसे बचन की हे क्रिश्ण मेरा रत लेय। हे दे मेरा अमुक कारे करो। हे सके मेरी अमुक टहल कर इत्याज जो मैंने आपकी अवध्या करी है। पर्वुजी मैंने आपको पहचाना न था कि तुम ऐसी हो मैं तुम्हारी महिमा को जानने को सावदान न था अचेत था है पर्वुजी जो कुछ मैंने आपकी अवधा अवग्या की है और आपके साथ मार्ग में चला हूँ आपके साथ बराबर सया पर सयन किया है आपके समान एक आसन पर बैठा हूँ, ये अचुतम अविनासी पुरुजी मेरी अवध्या चमा करो, परभुजी तुमारी महिमा अप्रमय अप्रमान है, लेक से परे हैं, इस कारण से ये अप्रमय परभुजी अस्थावर जो अपनी जखे से नहिले, द्रक्ष परवत आधितलिन घास ज तुम और सबके गुरु हो, तुम्हारे समान कोई नहीं है, इसी से तुम सबसे अधिक हो, तीनों लोखों में तुम्हारे समान कोई नहीं है, इसी से तुम इश्वर हो, ये इश्वर तुम हर परकार से इस्तुति करने योग्य हो, मुझ पर किरपा करो, जैसे पिता-पुत इस दी का प्राद शमा करता है इसी परकार मुझे भी शमा करो ये परभुजी ऐसा तुम्हारा रूप मैंने पहले कभी नहीं देखा था सो इस शुरूप को देकर मुझे डर लगता है ये जगन रिवा से देव अप्छमा करो प्रस्णो कर वही तिप्पय रूप दिखाओ मेरी इच्छ वही शुरूप देखने की है जो परम सुंदर और चिकने घूराले के सोवा पा रहे हैं पितामर धारन किया हुआ है और कंठ में वनमाला विराजे हुए हैं एक हाथ में कमोद की गदार एक हाथ में शंक सुदर्शन चक्र एक हाथ में मेरे रत के मेरे रत के घोडों की बान एक हाथ में चाबुक हे विश्वरूप शर्ष्त्र बाहूं अब मुझे वही अपना चत्र भुजरूप दिखाओ बोलो श्री प्रश्ण भगवान कीजेओ बोलो लक्षिनारन भगवान कीजेओ बोलो बांके बिहारी कीजेओ अर्जुन की ऐसी अनन्य विने सुनकर श्री भगवान जी बोले है अर्जुन यह विश्वरूप तुम्हें मैंने प्रश्ण होकर दिखाया है यह दिखाया है कि यह कैसा है अपने आत्मा का दर्सन मैंने तुम्हें दिखाया है यह सब से परे है अनंत है जिसका अंत नहीं ऐ ऐसा परमिश्वार रूप मैंने तुम्हें दिखाया है, यदि कोई चारों वेद भी पड़े, तब भी इस रूप को नहीं देख सकता, तीर्थों के करने से या अनिक तपस्याइं करने से भी यह दर्शन दुलब है, एक कुरुवन्शियों में, स्रिष्ट अर्जुन तीनों लोकों में कोई नहीं है, जो मेरे ऐसे दर्शन पा सके, यह मैंने केवल तुझे दिखाया है, इसे और किसी नहीं देखा, सो हे अर्जुन भे को त्याग करतो, जो मोड सा हो रहा है, इस डर को त्याग अवै हो, मन से मेरे साथ पृतिवान हो, फिर वही मेरा पहला वाला रूप देख संजय ने धिशार से कहा कि महाराज स्रीकिष्ण भगवान जी अर्जुन को यह वचन कहकर फिर वह शकार रूप दिखा रहे हैं जो सत्व रूप था वही रूप अनेक वही रूप अर्जुन को दिखाया जिससे उसका भैदूर हो गया फिर अर्जुन बोला है जनारदन मैंने जो यह आपका स्वरूप देखा है यह अति दुलब है तब स्रीकिष्ण भगवान बोले है अर्जुन मेरा यह रूप देखना देवताओं के लिए भी दुलब है जो रूप तुझे दिखाया है देवता मेरे इस रूप को देखने की बड़ी इच्छा करत हैं पर वेद पाठों के लिए भी दुलब है यह अर्जुन वेद में पढ़ने से भी मैं नहीं पाया जाता और नहीं तपस्या से पाया जाता हूं नहीं यग्य करने से पाया जाता हूं यह अर्जुन अनेक परकार के जो धर्म है उनमें भी मुझे पाना कठिन है जैसे तू मेरा अनन्य भक्त है, मेरे बिना, तो किसी का भजन नहीं करता, इसी कारण तूने मेरा यह रूप देखा है, इन नेतरों से भी ज्यान नेतरों से भी और ज्यान नेतरों से भी, बोलो सिरे कृष्ण भगवान की जै हो, तब अरजुन उपमा करी, प्रसंग होए महराज, परथम रूप परकट कियो मित्र के काज, कियो मित्र के काज, कहां अरजुन समझाई, लड़ो धर्म के हेतू, सुनो, तुम मन चितलाई, यह दुरगम सरूप मैंने तुमको दिखलाया, देव दनुज बांचा करे, नहीं दर्सन पाया, यग्यतप और दान किये सो, कोई ना आगे, बोलो सुझे प्रेम से तुने मुझे पाया और तेरे अधिन हुआ, तुने मुझे पा लिया है और में तुभे पांड़ो अब जो तुझको करना है, जो तुझको करना उचित है, शो सुन, परम प्रीती से मेरा पूजा कर, परम प्रीती से मेरी पूजा कर, हर सांस में मेरा नाम का इसमान कर, इस परकार मेरा भक्त हो, संसार के लोगों के साथ प्रीती ना कर, सब भूत प्राणयों से निवेर हो, राधे राधे ग्यारों अध्याई समाप्त और ग्यारों अध्याई का महात्मा सुनाओंगी बोलो श्रीक्रिक्ष्ण भगवान की जय हो इसके बार राधे ही राधे